आज जिस चैप्टर के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है MARKING TOOLS। आइए चालू करते हैं MARKING TOOLS। तो MARKING TOOLS किसी जॉब के कार्यखंड पर मार्किंग करने के लिए जिन औजारों की आवश्यकता पड़ती है उसे MARKING TOOLS कहते हैं। तो MARKING TOOLS कौन-कौन से होते हैं? MARKING TOOLS होते हैं marking table, surface plate, scriber, divider, try square, punch, marking block, angle plate तथा ट्रिमल आदि। मार्किंग, मार्किंग टेबल यह ढलवा लोहा की बनी वर्गाकार या आयताकार एक प्लेट होती है जिसे मृदु इस्पात से बने एक स्टैंड पर फिट किया जाता है, जिसकी ऊंचाई क्रमशः 75 सेंटीमीटर से 90 सेंटीमीटर तक रखी जाती है तथा अधिकतम 90 इंटू नब्बे इंटू अस्सी सेंटीमीटर की मार्किंग टेबल का उपयोग किया जाता है। कहीं समतल पर जॉब या कार्यखंड को रखकर स्टील रूल, डिवाइडर और लेग कैलिपर से मार्किंग की जाती है और पंच के द्वारा स्थायी मार्किंग करते समय मार्किंग टेबल का उपयोग किया जाता है। सरफेस प्लेट, सरफेस प्लेट वर्गाकार व आयताकार बनी होती है। अधिकतर पचास इंटू पचास सेंटीमीटर से दो दशमलव पाँच से पाँच सेंटीमीटर मोटाई और हंड्रेड इंटू हंड्रेड सेंटीमीटर और पाँच से सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर मोटाई की सरफेस प्लेट काम में लाई जाती है। पदार्थ के अनुसार सरफेस प्लेट निम्न प्रकार की होती है: डलवे लोहे की सरफेस प्लेट, ग्रेनाइट की सरफेस प्लेट, ग्लास की सरफेस प्लेट। नेक्स्ट है स्क्राइबर। तो इस औजार का उपयोग पेंसिल के स्थान पर किया जाता है। इसके द्वारा जॉब पर चिन्ह या निशान लगाए जाते हैं तथा रेखाएँ खींची जाती हैं। यह कार्बन स्टील के बने होते हैं तथा इसका व्यास तीन से पाँच मिलीमीटर तक होता है। निर्दिष्ट इसकी लंबाई जो कि डेढ़ सौ एम एम से तीन सौ एम एम तक हो सकती है। तो आप स्क्राइबर के विभिन्न पार्ट्स इसमें देख पा रहे हैं। ये भी कुछ टाइप के स्क्राइबर हैं, single point, pocket type, single point, bend type, straight point आदि। डिवाइडर यह एक इंस्ट्रूमेंट है जिसका उपयोग वृत्तखंड या ज्यामितीय आकृतियों की मार्किंग करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग विभिन्न बनावटों को ट्रांसफर करने के लिए भी किया जाता है। यह माइल्ड स्टील का बना होता है तथा दोनों ज्वाइंट की हार्डनिंग की जाती है। इसका यूज दो पॉइंटों के बीच की दूरी नापने के लिए, स्टील रूल की मापों को ट्रांसफर करने के लिए तथा धातु के जॉब व वृत्तों के चापों की मार्किंग करने के लिए किया जाता है।
ट्राई स्क्वायर ट्राई स्क्वायर के द्वारा किसी जॉब के इनर तथा आउटर सरफेस को चेक किया जाता है। यह एक प्रकार का चेकिंग व मार्किंग टूल है। प्रत्येक जॉब पर 90 डिग्री के कोण को इसके द्वारा बनाया जाता है। इसके विभिन्न भाग होते हैं जिनमें ब्लेड तथा प्रमुख हैं तथा प्रकार के हिसाब से fix type, adjustable type, die maker तथा L square type try square प्रयोग में लाए जाते हैं। नेक्स्ट है पंच। यह उच्च इस्पात तथा औजार इस्पात का बनाया जाता है। इसके आगे का भाग टेपर तथा एक विशेष कोण पर ग्राइंड किया हुआ होता है तथा इसकी लंबाई प्रायः 100 से 150 मिलीमीटर तक होती है। इसका यूज़ किसी मार्किंग की हुई जॉब की मार्किंग को पक्का करने के लिए किया जाता है। ड्रिल को सेंटर लगाने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। आप डायग्राम में विभिन्न प्रकार के पंच देख पा रहे हैं, centre, dot, prick, solid, hollow, pin तथा बेल पंच आदि प्रकार के पंच होते हैं। अब हम देख रहे हैं लेटर तथा फिगर। इसके आगे की टिप पर अंक या अक्षर लिखे होते हैं, जिसकी सहायता से नंबर व अक्षर लिखे जाते हैं। एक लेटर पंच के सेट में 27 पंच होते हैं, जिसमें ए से लेकर जेड तक तथा एक स्पेस का पंच होता है। यह फिगर पंच के सेट में 10 पंच होते हैं। पंच के विशिष्ट विवरण उनके प्रकार तथा लंबाई के साथ दिया जाता है। मार्किंग ब्लॉक। मार्किंग ब्लॉक का उपयोग किसी जॉब की एक साइड के समांतर विभिन्न ऊंचाइयों के समांतर लाइन खींचने में किया जाता है। इसको सरफेस गेज या स्क्राइबिंग ब्लॉक के नाम से भी जाना जाता है। यह कास्ट आयरन के एक ब्लॉक का होता है, जिसमें एक रॉड तथा स्टैंड का कार्य करने के लिए लगी होती है तथा आप डायग्राम में मार्किंग ब्लॉक के विभिन्न भाग देख पा रहे हैं। यूनिवर्सल सरफेस या मार्किंग ब्लॉक। यूनिवर्सल चिन्ह ब्लॉक को पिलर पर सीधे बेस पर फिट नहीं किया जाता है। पिलर पर एक स्लॉट नट की सहायता से बेस पर लगी हुई रॉकर आर्म में फिट किया जाता है। यह रॉकर आर्म दूसरी सिरा एडजस्टिंग स्क्रू से जुड़ा होता है। इसकी सहायता से फाइन एडजस्टमेंट किया जाता है। इसके ब्लॉक के निचले भाग वी आकार का ग्रूव कटा होता है, जिसके बेलनाकार या कर्व सरफेस पर रखकर भी चिन्ह किया जा सकता है। बेस में दो गाइड पिनें लगी होती हैं, जिसमें दबाकर आधार को बाहर निकाला जा सकता है। इसकी सहायता से चिन्ह ब्लॉक सरफेस प्लेट की साइडों को गाइड किया जा सकता है।
एंगल प्लेट, यह ढलवे लोहे तथा इस्पात की बनी होती है। इसकी दो भुजाएँ तथा साथ के किनारे समकोण पर मशीन कटी होती है। यह दो प्रकार की होती है, फिक्स्ड व एडजस्टेबल। ट्रेमल, अधिक बड़े जॉब का चिन्ह करने के लिए ट्रेमल का उपयोग किया जाता है। इसे 15 से 50 सेंटीमीटर लंबी एक स्टील की रॉड व दो खिसकने वाले हेड होते हैं। इसमें एक एडजस्टेबल स्क्रू तथा नट का प्रबंध रहता है, जिसमें माप भरने के लिए स्टील रूल का उपयोग किया जाता है। कभी-कभी ट्रेमल की रॉड पर ही इंच तथा मिलीमीटर में चिन्ह अंकित होते हैं। इससे बड़े सर्कलों का मार्किंग की जाती है। धन्यवाद।